नमस्कार, वक्त तो चला है रेवाड़ी की सुबह की बड़ी खबरों का। तो रेवाड़ी में पहुंचे बॉलीवुड स्टार संजय दत्त। दस दिन पहले हुई थी दोस्त की पिता की मौत, करीब आधे घंटे परिवार से मुलाकात की है। बॉलीवुड स्टार संजय दत्त गुरुवार देर रात हरियाणा के रेवाड़ी जिले के गांव kisangad balawas me pahunche। यहां अपने पुराने दोस्त हितेंद्र के परिवार के घर पहुंचकर उनके पिता की मौत पर दुख जताया है। संजय दत्त को देखने के लिए उनके गांव में प्रशंसकों की काफ़ी भीड़ उमड़ी। हालांकि गांव में लोकल पुलिस के अलावा उनकी प्राइवेट सिक्योरिटी भी मौजूद रही है। आगे खबर की बात करेंगे, दो बाइकों में आपस में टक्कर, एक व्यक्ति की मौत, दूसरा फरार। रेवाड़ी शहर में गुरुवार को दो बाइकों की आमने सामने की टक्कर हो गई। हादसे में एक बाइक असंतुलित होकर पेड़ से टकरा गई, जिससे चालक की मौत हो गई है, जबकि दूसरी बाइक का चालक मौके से भाग गया है। मॉडल टाउन थाना पुलिस ने आरोपी बाइक चालक के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। आपको बता दें कि एक बाइक पर सवार होकर शहर के अंबेडकर चौक से युवक राजेश पायलट चौक की तरफ जा रहा था, तभी सामने से रॉन्ग साइड आए बाइक चालक ने उसकी बाइक को टक्कर मार दी। टक्कर लगते ही दूसरी बाइक असंतुलित होकर पेड़ से टकरा गई। हादसे में बाइक का चालक लहूलुहान होकर गंभीर रूप से घायल हो गए, जबकि दूसरा आरोपी चालक मौके से फरार हो गया है। हादसे के बाद रेवाड़ी में नया गांव निवासी नरेश कुमार ने गंभीर रूप से घायल युवक को तुरंत ट्रामा सेंटर में भर्ती कराया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया है। आपको बता दें कि मृतक की पहचान आसाम निवासी राजू चित्रिय के रूप में हुई है। आगे खबर की बात करेंगे तो आपको बता दें, देखिए दुकान के विवाद में व्यापारी पर किया डंडों से हमला, तीन युवकों पर एफआईआर दर्ज। शहर की टीपी स्कीम में बुधवार को एक दुकान को लेकर चल रहे विवाद में शिकायतकर्ता व्यापारी पर तीन युवकों ने हमला कर दिया। व्यापारी के साथ आरोपियों ने डंडों से मारपीट की और फिर धमकी देकर फरार हो गए हैं। घटना के बाद परिजनों ने उसे अस्पताल में दाखिल कराया। शिकायत मिलने के पर पुलिस ने मामले में एक युवक को नामजद करके मामला दर्ज कर लिया है। आज की खबरें यहीं तक, फिर मिलेंगे हम इसी समय। देखते रहे हिमाचल को, देखना ना भूलें। धन्यवाद।